अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए आज मैं डिसाइपल मांगा का हिंदी एक्स्पेनेशन करूंगी यह वीडियो पार्ट 18 है मी उन लोगों को बोलती है मुझे टायड लग रहा है इसलिए मैं कुछ देर अकेला रेश्ट करना चाहता जब मैं वापस आऊंगा मैं तुम लोगों को 168 दिखाऊंगा मी सोचती है मुझे इतनी जल्दी आइडेंटिटी रिवील करना नहीं चाहिए मैं डियूमन क्लान के एल्डर से कॉंटाक्ट करूंगी और मैं उन्हें टेम्पराली के लिए सोल कॉंट्राक्ट रिलीस करने क लिए बोलूंगे ताकि मैं इन लोगों को 168 बता सकूंगे जाने के बाद जियू बोलता है क्या उसे अकेला छोड़ना सही रहेगा वह यहां से भाग के तो नहीं जा सकता है ना मू बोलता है वह मॉस्टर कंप्लीटली फूल बन चुका है वह यहां से इसलिए जा रहा है कि वह ड्यूमन फ्लान से कॉंटार्ट कर सके वह अपने एल्डर से बादशीत करेगा ताकि 168 कहने के लिए उसे कोई पनिस्मेंट ना मिले तभी चू बोलता है तो फिर हमें उसका आने का वेट करना होगा मास्टर आपको मेरा आक्ट कैसा लगा मू बोलता है क्या तुम ए ही बोल रहे हैं आपका एक्टिंग स्कील जी यू से बराबरी नहीं कर पाएगा यह सुनके चू उस्से से बोलता है होंग चान मैं देख रहा हूं रिसेंटली तुम्हारा हिम्मत बढ़ते जा रहा है क्या तुम्हें लग रहा है मास्टर के सामने में फाइट नहीं कर सकता तभी मू बोलता है क्या तुम फाइट करना चाहते हो तुम ओल्वेडी लिंच्वान पेलेस के लोड हो तुम्हें थोड़ा मेच्वर एक्ट करना होगा एन ऐसी छोटी मोटी चीजों के लिए तुम्हें बच्चों की तरह लड़ना नहीं चाहिए तभी चू मू का हाथ प सप्राइज हो जाते हैं यू पूछता है क्या आप दोनों ने सच में एक दूसरे का सोल को मिलाया है मू चू का माउथ कवर करते हुए बोलता है यह पस एक्सिडेंट था तुम उसके नॉंसेंस बातों को बिलीव मत करो कोई बात नहीं आपको एक्स्प्लेन करने की जरुर उनके जाने के बाद चू बोलता है माश्टर क्या हम दोनों कन्टिन्यू कर सकते हैं यह सुनके मूँ उसे दूर pushing करता है यह गुससे से बोलता है आखिर तुम करना क्या चाहते हो मुझसे दूर रहो चू उसका हाथ पक्ड़ के बोलता है देखा जाए तो तब बेर्ड में मैंने आपके साथ जादा कुछ नहीं किया था या आपके मन में मेरे लिए कोई फिलिंग्स नहीं है ये सुनके मूँ बलस करने लगता है और वो सोचने लगता है उस दिन बेड़ में क्या हुआ था तब ही चूँ उसे बॉलता है आपका एक्सप्रेशन देखके लग रहा है आपको याद आ गया उस दिन क्या हुआ था मैं क्यूरियस हूँ ये जानने के लिए तब आप कैसा फिल कर रहे थे पिस उनके मूँ उससे दूर हो जाता है चूँ उसके करीब जाते हुए बॉलता है क्या आप गुसा थे या फिर आप डिस्गस्टेट फिल कर रहे थे या आप हापी थे मूँ उसे दूर पुछ करते हुए बॉलता है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ तुम क्या बॉल रहे हो चूँ उसका चीन पकरके बॉलता है क्या आप सच में नहीं समझ पा रहे हैं पर आप गलस क्यों कर रहे हैं ये सुनके मूँ बॉलता है चूँ तुम रेबेलियस बन चुके हो चूँ उसे हग करते हुए बॉलता है रेबेलियस सन या फिर कुछ और इससे कोई फरक नहीं पड़ता है आप मुझे डांट सकते हैं मुझे उसे पूसता है तुम्हारे मन में कब से मेरे लिए ऐसे फिलिंग्स जगे चू बोलता है मुझे ठीक से याद नहीं है पर बहुत लंबा समय गुजर गया है एनिवे मुझे बस इतना पता है कि मैं आपको बहुत लंबे समय से लाइक करता आ रहा हूँ यह सुनके मुझे अपना हाथ उठाता है उसके सर में पैट करने के लिए पर तब ही चू बोलता है मैं चाहता हूँ कि आप अपने औरिजनल बोड़ी पे वापस चले जाएं क्योंकि ये बोड़ी आपके लिए बहुत ज़्यादा हुई की है जिसके बज़े से मैं आपको टच भी नहीं कर सकता पर जब आप अपने औरिजनल बोड़ी पे जाएंगे मैं तब आपको कंप्लीट लिखा सकता हूँ ये सुनके मूँ बहुत ज़्यादा गुस्ता हो जाता है चू उसे पूछता है मास्टर आपने अपना हाथ उठाया है क्या आप मेरे हेड को टच करना चाहते थे मूँ उसे दूर पूछ कर देता है एंड बोलता है तुम सच में एक रिबेलियस सौन हो ये बोलके वहां से चला जाता है चू पूछता है मास्टर आप कहां जा रहे हैं मूँ बोलता है मुझे अकेला छोड़ दो चू सोचने लगता है आखिर वो अचानक से गुस्सा क्यूं हो गए तभी वहां पे होंचान एन जीयू आ जाते हैं होंचान पोचता है मास्टर क्या आपने मूँ से बाच्चित कर लिया होंचान देखता है कि मूँ वहां पे नहीं है वो पोचता है वो कहां गए जीयू बोलता है प्रदर चू क्या आपने उन्हें फिर से गुस्सा दिला दिया ये सुनके चू गुस्से से बोलता है आखिर तुम क्या बोल रहे हो मैंने कभी भी माश्टर को गुस्सा नहीं दिलाया है मेरा रिवलेशनसिब माश्टर के साथ तुम से भी गहरा है होंचान बोलता है माश्टर आप सांत हो जाईए चू गुस्से से पेड़ के नीचे बैठ जाता है होंचान पोचता है माश्टर क्या कर रहे है वो ट्री के नीचे क्यों बैठे है जीओ बोलता है मुझे पता नहीं इधर मूँ को दिखाया जाता है हो अभी भी गुस्से में है वो सोचता है वो मुझे खाना जाता है आखिर इसका मतलब क्या है वो सच में एक रिवेलिये सर्फन है चलते चलते मुँ किसी का भोईस सुनता है वो सोचता है क्या ये भोईस मॉंस्टर का नहीं है तबी वो अपने सामने उस मॉंस्टर को देखता है मी अपने एल्डर को बोलती है मुझे one soul art imprisonment से बचना है एल्डर हो बोलता है one soul art demon race का बोगत ही जादा important method है वो human तुम्हारे मुझे 168 निकालना चाहते हैं क्या होगा अगर वो तुम्हें trick कर रहे होंगे तो मी बोलती है आप मजा कर रहे हैं क्या आपको लगता है वो stupid human मुझे fool बना सकते हैं मैं उन्हें कब से गुद्धू बना रहा हूँ आपको पता नहीं है कि 168 बहुत पहले ही leak हो चुका है और अभी लिंग्श्वान पहले 168 के बारे में जानता है इसलिए अच्छा होगा कि आप मुझे जल्दी से release कर दे मुझे 168 टेक्निक बोल के उन्हें प्रूब करना होगा अपना identity वैसे आपको लोड को इंफॉर्म करना होगा कि हमारे जी यू आई के पोजिशन के बारे में उन्हें सब कुछ पता चल गया है यह सुनके elder house में पर जाता है और वो बोलता है human आखिर इतने powerful कैसे हो सकते हैं क्या तुम सच बोल रही हो तुमने अभी अभी मू कुछ जी का बोड़ी में एंटर किया है और उन्होंने इतनी important चीजे तुमें बता दिया मैं नहीं लगता वो लोग तुमें दोका दे रहे हैं मी बोलती है elder आप मुझे ऐसा मत बोलिये कि वो लोग मुझे चीट कर रहे हैं या नहीं मैं बता नहीं सकता हूँ यह सच है या फेक है पर उन्होंने GUI को Linkshuan Palace में discover कर लिया है एंड उन्हें दूसरे जगर के location के बारे में भी पता है अब तक मेरे बारे में कुछ भी पता नहीं चला है वो इसे भी उन्हें 108 के बारे में पता है इसलिए मैं 108 यूज करके उन्हें अपना identity प्रूब कर सकता हूँ इसमें आखिर बुरा ही किया है elder हो बोलता है अगर चल रहा तो वो पाउरफुल हो जाएंगे तुम 108 टेकनिक यूज करके उनके सोल पर अटाइक कर सकते हो अगर उन्होंने तुम्हें नहीं रोका तो फिर वो तुम्हें चीट कर रहे हैं यह सुनके मी बोलती है ठीक है ठीक है मैं समझ गई मी सोचती है डीमन रेस के अल्डर चान पेबी मैं इजिली ये ट्रिक नहीं आजमा पाऊंगा देन वो मुह के बारे में सोचता है और वो हस्ते हुए बोलता है वो परसन वीक ही है और उसका स्पीरिट और भी जादा वीक होगा मैं उसे चूज करूंगा तभी मुह आके बोलता है क्या तुमने मुझे बुला मी बोलती है मैं बस तुम्हें ढूंड रहा था चलो हम दोनों अब वापस चलते हैं मी सौचती है वो सही टाइम पर यहां पर आया है वांसल आट के जरिये में उसके स्पीरिट पर अटाक करूंगी मुह बोलता है ठीक है अभी हम दोनों को चलना चाहिए यह बोलके वो मुह तुरत मेजिकल पावर यूज करता है जिसकी वज़े से मी दूर जाके गिरती है मुह पीछे पलत के देखता है एं उसे बोलता है तुम्हारे मुह से खोन निकल रहा है मी बोलती है नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ है मैं ठीक हूँ मी सौचती है यह परसन वुई की है फिर भी उसने मेरे डिवाइन सोल अटायक को रोक दिया एं एल्डर बोल रहे हैं कि इन लोगों को वन सोल आठ के बारे में नहीं पता है मुझे एल्डर्स की बाते नहीं सुनना चाहिए मुझे बोलता है आप सीक लग रहे हैं हमें जल्दी से वापस चलना चाहिए मी उस पर अटैक लेह बोलती हैं हम नहीं बलकिमें मोंसोचने लगता है आखिर ये मोंश्टर क्या कर रहा है इसा कि अगर मैंने ऐसा किया तो मौस्टर को सक हो सकता है तो यह मूँ उससे फाइट बेक नहीं करता है मी का अटाइक से मूँ एक आनिमल में बदल जाता है जो एक लायन की तरह दिख रहा होता है मी उस लायन को पकड़ के बोलती है तब तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ मुझ पर एक नाइट स्पिरिट बीश्ट के बेबी बन चुके हो क्या तुम इससे गुप्सा हो मूँ सौसता है यह मौंस्टर सच में स्टूपिड है उसका बिहेवियर कंट्रोल करना मुस्किल है मैंने इमेजिन नहीं किया था कि वह इस तरह का ट्रिक इस्तिमाल कर सकता है मी बोलत है आप यहां पर क्या कर रहे हैं मी उसे वह आनिमल दिखाते हुए बोलता है मैं कुछ भी नहीं कर रहा था मुझे यह नाइट स्पिरिट बीश्ट का बेबी मिला है मैं बस इसे पकड़ के देख रहा था मी घुसे से सोचती है चू सड़नली कहां से आ गया और चुनेटली उसमें मुझे नहीं देखा नहीं तो मैं अब तक exposed हो चुकी होती चू पूशता है मुझ कहां पर है वो इसी direction में आ रहा था तुमने उसे देखा होगा ना मी बोलती है नहीं मैंने उसे इधर आते हुए नहीं देखा है चू बोलता है यह कैसे possible हो सकता है तुम जूट बोल रहे हो जू गुस्टे से सोचता है मास्टर सडनली कैसे गायब हो सकते हैं उनका बोड़ी अभी वूई की है वो कोई भी पावर यूज नहीं कर सकते क्या ऐसा हो सकता है कि इस मॉंस्टर ने मास्टर के उपर अटाइक किया है तभी वो स्पीरिट बीस्ट मी के हातों से निकल के चू के पास चला जाता है चू उस आनिमल को पकड़के बोलता है यह तो एक नाइट बीस्ट है वो नाइट बीस्ट चू को बोलने के कोशिस करता है कि यह मैं हूं तभी चू नोटिस करता है कि उसके हातों पे फ्लावर ब्लेसलेट है यह बेसलेट उसने मास्टर को दिय सूर्चता है कि आंश्टर एक नाइट स्पिरिट बीस्ट में बनल गए हैं मुझ अपने मन के जरी जू को बोलता है मैं एक स्पिरिट बीष्ट में ठ्रांस्पोर हो चुका हूं मेजिक की बज़े से पर तुम परिशान मत हो मैं वापस अपने रूप में आ सकता हूँ अभी हमें monster को suspicious नहीं करना है हमें अपना plan continue रखना होगा ताकि वो 108 यूज करें चू सोचने लगता है Unexpectedly मैंने जिसे पकड़ा है वो monster है वो एक cute night beast में बदल चुके है अभी मी बोलती है क्या तुम मू की बज़े से अपने master से fight करना चाहते हो चू बोलता है ऐसा कैसे हो सकता है मू तो बस एक ordinary subordinate है चलिए हम वापस चलते हैं मी बोलती है by the way तुमने इस night spirit beast को क्यों पकड़ा है तुम उसे मुझे दे दो मैं उसे मार दोंगा ताकि हम मीट खा सकें यहां पर चाप्टर खतम हो जाता है वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और आगे का श्टोरी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथी बेल नोटिफिकेशन ओन कर दीजिए ताकि आपको मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें थांक यू पर वाचिंग माई वीडियो